Hello Friends, क्या आप Assam Direct Requiemment की Job Interview के लिए जा रहे हैं तो मैं बताना चाहूंगी यह Government of Assam के द्वारा बनाये गया Requiemment Commission है यह Educated or Unemployment Student है 8th, 10th और 12th Organization जो कप्रीट कर चुके हैं उनके लिए बनाया गया है और इसमें बहुत सी Vacances निकाली गई हैं जैसे Accountant, Cashier, Junior Assistant, LDA, Stenographer, Laboratory Assistant, Fieldman, Foreman, Driver, Junior Assistant की Jobs निकाली हैं इसमें Grade 3 और Grade 4 की Post निकाली हैं 26,441 Vacances निकाली हैं टोटल और 18-40 वर्ष के जो व्यक्ति हैं वो इसके लिए इपलाए कर सकते हैं और मैं इसकी Benefits बताना चाहूंगी यह Speedy Employment के Benefit देता है अगर लोग Employed होंगे तो Crime Rate कम होगा और उन्हें अपने Talent दिखाने का मोका मिलेगा और Government के परती जो लोगों का विश्वास है वो और जादा Increase होगा पढ़ाई के तरफ रुजान बढ़ेगा और लोगों मोटिवेशन मिलता रहेगा और इंटर्विव के दिरान आपसे असाम के बारे में कुछ कोशन्स पूट किया जा सकते हैं तो मैं आपको असाम के बारे में कुछ बताना चाहूंगी असाम इस अ नौर्थन इस्टर्न स्टेट ऑफ इंडिया और यहां का जो एरिया है 38,400 स्क्वेर किलोमेटर है असाम की जो पॉपुलेशन है वो 3,12,556 अकोडिंग टू 2,022 और जो यहां के वन होंड राइनो है वो स्टेट अनिमल कहलाता है फोक्स्टेल और्किट फ्लावर यहां का स्टेट फ्लावर है और असाम का जो स्टेट ट्री है वो हो लोंग है यहां की जो कैपिटल है वो दिसपूर है और सीम जो है वो श्री हिमानता विस्वा सर्मा है लेंगवज है असाम की स्टेट लेंगवज वो असमिस है और Assam की जो international border लगती है वो बांगलादेश और बुटान के साथ लगती है और Assam T production के लिए बहुत फेमस है अब मैं आपको बताना चाहूंगी Assam direct recommend के दुरान आप interview के दुरान आपसे और कौन से question put किया जा सकते है यही कि आप अपना introduction दीजिए अपने family के बारे में बताईए हम आपको ही क्यों select करें आप sitting job ज़्यादा prefer करते हैं या field job और भी आपसे बहुत से question put किया जा सकते हैं जैसे कि आपका selection ना होता आप क्या करेंगे और आपका five year plan क्या है और यह मारे पास और भी बहुत से candidates हैं हम आपको ही क्यों select करें और दोस्तों मैं आपको best wishes देती हूँ for interview Thank you